वैद्या किचन सो में आप सबका स्वागत है आज हम बर्गर बनाएंगे इसके लिए हम एक केजी आलू उबला हुआ लिए हैं इसे हम अच्छे से मैस करेंगे और इसमें धाई सब ग्राम स्वाविन चंग्स को उबाल कर अच्छे से दो कर इसे हम मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे और इसे इसमें मिक्स करेंगे अब स्वाद अनुशार हम नमक डालेंगे, काली मिर्च पॉडर आधा चम्मच, लाल मिर्च पॉडर दो चम्मच डालेंगे, जीरा पॉडर एक चम्मच, धनिया पॉडर एक चम्मच हम डालेंगे, अब इसमें हम दो कटा हुआ प्याज डालेंगे, एक टमाटर, एक सिल्ला मिर्च कटा हुआ डालेंगे, और अच्छे से इसे हम मिलाएंगे, अब इसमें हम आधा कप मैदा डालेंगे, और इसे अच्छे से मिलाएंगे, और एक डो तयार करेंगे, और इसे हम टीकी बनाएंगे, इसके जगा आप कॉर्ण फ्लोर भी डाल सकते हैं, अब हम इस तरह टीकी बनाकर तयार करेंगे, सारे टीकी तयार करने के बाद, हम यहाँ पर एक घोल मैदे का बनाएंगे, एक कप मैदे में दो चमस सूजी डालेंगे, और एक इसका घोल बनाएंगे, और हम टीकी को इसी गोल में डीप करके ब्रेट करम्स में कोट करेंगे, और इसे हम तलेंगे, यहां पर एक कड़ाही में हम तेल गरम करेंगे और इस टिक्की को इसमें हम तलेंगे यह ब्राउन हो चुका है इसे अब हम प्लेट में निकाल लेंगे आप चाहें तो टिक्की को सेलो फ्राइ भी कर सकते हैं अब यहां पर हम सेजिनिंग तयार करेंगे इसके लिए दो चम्मच काला नमक एक चम्मच और गीनो और एक चम्मच चात मशाला डालेंगे अ इसी अच्छे से मिला रख देंगे, बर्गर की हम अब प्लेटिंग करेंगे, इसके लिए हम प्याज सिमला में टमाटर काट के रख लिए हैं, और हरी चतनी स्पाइसी वाली बनाए हैं, और मीठी वाली लाल चतनी, अब हम बन लेंगे और इसे बीच से कट करेंगे, गैस पर हम फ्राइंग पेन ग अब आदा निसेकना है, हलका ही हमें इसे गरम करना है, इसे हम दोनों तरफ से अलट पलट कर सेक लेंगे, अब ये सेक चुका है, अब हम इसकी टॉपिंग करना स्टार्ट करते हैं, इसके लिए हम एक तरफ मीठी वाली लाल चतनी लगाएंगे, और दूसरे तरफ तीखी इसमें कटा हुआ टमाटर रखेंगे, श्रीमला मेर्ज रखेंगे, प्याज रखेंगे, और जो टीकी हमने बनाया था, इसे इसके बनाया था, अब हम इसके उपर मियोनीज लगाएंगे, दूसरे तरफ भी हम मियोनीज लगाएंगे, जो सीजनिंग तयार किया थे, उसे डालेंगे, अब टमाटर रखेंगे, शिमला मेर्च रखेंगे, प्याज रखेंगे, बंधा गोभी के पत्ते को हम अलग अलग कर के, नमक वाले गरम पानी में अच्छे से दो मिनट वोके रखेंगे और उसे सुखा के यहां पर हम योज करेंगे और फिर हम इसे दूसरे पाउसे कवर कर देंगे अब हमारा बर्गर बनकर तयार है इसे आप सौस हरी चटनी लाल चटनी किसी के साथ भी जो आपको पसंद हो इंजोई कर सकते हैं बर्गर बच्चो का फेवरिट है और इसे हम असानी से घर पर बना कर अपने बच्चो को खिला सकते हैं इसके लिए हमें बाहर जाने की वी आवसकता नहीं है मेरी रेसिपीज आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सेयर और सब्सक्राइब करें